नमस्कार, आप देख रहे हैं A1 Uttarakhand और मैं हूं आपके साथ आयुषी गुप्ता। बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त की हेडलाइंस के साथ। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने दी प्रदेशवासियों को दशहरे की बधाई। रावण दहन कार्यक्रम में भी रहे मौजूद। सांस्कृतिक कार्यक्रम में दिखी पहाड़ी संस्कृति। केंद्रीय परिवहन मंत्री अशोक कटारिया ने जागेश्वर धाम में की पूजा अर्चना। आचार्य गिरीश भट्ट ने रुद्राक्ष माला और शॉल की भेंट। सहकारिता मंत्री बीएल वर्मा भी रहे मौजूद। देहरादून में 100% कोरोना टीकाकरण को लेकर प्रशासन मुस्तैद। स्वास्थ्य विभाग ने शुरू की अनुपम पहल। 18 अक्टूबर से 2 नवंबर तक चलाया जाएगा महा वैक्सीनेशन कार्यक्रम। उत्तराखंड में स्टिंग को लेकर सियासत शुरू। पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने भ्रष्टाचार के मुद्दे पर सरकार को घेरा। कर्मकार बोर्ड के घोटाले को साधा निशाना। उत्तराखंड में धूमधाम से मनाया गया दशहरे का पर्व। हरिद्वार में अखाड़ा महानिर्वाणी के साधु संतों ने की वैदिक विधि विधान से शस्त्रों की पूजा। नागा सन्यासियों के धर्म रक्षा के बलिदान को भी किया गया याद। और अब खबरें विस्तार से। अल्मोड़ा के प्रसिद्ध जागेश्वर धाम में केंद्रीय परिवहन मंत्री अशोक कटारिया, केंद्रीय राज्य सहकारिता और उत्तर पूर्वी क्षेत्र विकास मंत्री बीएल वर्मा और यूपी के संगठन महामंत्री सुनील बंसल जागेश्वर धाम पहुंचे। धाम पर पहुंचने पर मंदिर प्रबंधन समिति की प्रबंधक ज्योत्सना पंत, प्रधान पुजारी कैलाश चंद्र भट्ट हेमंत और आचार्य गिरीश भट्ट ने रुद्राक्ष माला और शॉल भेंट की और उन सभी का स्वागत किया। उन्होंने जागेश्वर धाम में पूजा अनुष्ठान और हवन किया।
शुभमस्तु, शुभम कल्याणं भवतु। हरि ओम। ओम श्री विष्णवे नमः। ओम श्री विष्णवे। वर्मा जी, हाँ सब ठीक है।
उत्तराखंड में एक बार फिर से स्टिंग पर सियासत शुरू हो गई है। दरअसल पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने भ्रष्टाचार के मुद्दे पर प्रदेश सरकार और भाजपा को बड़ी चुनौती देते हुए कहा कि कमॉन भाजपा, एक बार देहरादून के रेंजर्स ग्राउंड में मेरा और भाजपा का स्टिंग बड़े पर्दे पर सार्वजनिक रूप से प्रदर्शित कर ही दिया जाए। रावत ने शुक्रवार को कवियों के अंदाज में तुक बनाते हुए भाजपा पर सवाल उठाए। कहा कि सरकार खनन प्रेमी है, कर्मकार बोर्ड के घोटाले से भी सरकार शर्मसार ही हो रही है। भाजपा के मंत्री पर निशाना साधते हुए रावत ने कहा कि उज्जैडू बल्द को बाखरी से बड़ा दुलार है। इसके बाद उन्होंने पूर्व सीएम त्रिवेंद्र सिंह रावत पर भी निशाना साधा और कहा कि बार बार स्टिंग स्टिंग करने से अपने कार्यालय को भी याद कर ले। हरीश रावत के स्टिंग दिखाने को लेकर बीजेपी ने चुटकी लेते हुए एक कहानी सुनाई है। पार्टी ने कहा कि हरीश रावत अपने गुनाहों को छुपाने के लिए इस तरह के बेबुनियाद आरोप लगा रहे हैं। उन्होंने कहा कि बीजेपी पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत का स्ट्रिंग दिखाए और मेरा भी स्ट्रिंग दिखाए। विजयदशमी के अवसर पर ऋषिकेश की हृदय स्थली त्रिवेणी घाट पर रावण, मेघनाथ और कुंभकर्ण के छोटे पुतले बनाए गए, जिन्हें दिन में विधिवत पूजा अर्चना के बाद सुभाष क्लब दशहरा कमेटी ने गंगा में विसर्जित कर दिया। मौके पर सीमित संख्या में ही श्रद्धालु पहुंचे। हर साल होने वाले रावण दहन का कार्यक्रम त्रिवेणी घाट पर नहीं होने से श्रद्धालुओं में काफी मायूसी भी देखने को मिली। आपको बता दें कि कोरोना की वजह से पिछले साल भी दशहरा पर्व पर रावण दहन का कार्यक्रम नहीं हुआ था। इस साल सरकार की ओर से जारी की गई गाइडलाइन के मुताबिक सीमित श्रद्धालुओं की उपस्थिति में रावण दहन का कार्यक्रम त्रिवेणी घाट पर होना संभव नहीं था, इसलिए सुभाष क्लब दशहरा कमेटी ने परंपरा को निभाया।
दहन नहीं हो रहा, रावण दहन सिर्फ विसर्जन हो रहा है, जिसके लिए यहाँ पर पूजा के लिए छोटे छोटे रावण बनाए गए थे और उनका विसर्जन कर दिया गया।
तो पहले कैसा हुआ करता था?
पहले बहुत ही भव्य आयोजन होता था, जिसमें रावण, मेघनाद और कुंभकर्ण तीनों का ही पूजन होता था। उसके बाद शाम के संध्या काल को पूजा आरती के बाद उसका वो होता।
धर्मनगरी हरिद्वार में दशहरे के पर्व बड़ी धूमधाम के साथ मनाया गया। कनखल स्थित श्री पंचायती अखाड़ा महानिर्वाणी के साधु संतों ने वैदिक विधि विधान के साथ शस्त्रों की पूजा की।
अखाड़े के इष्ट देव श्री सूर्य प्रकाश और भैरव प्रकाश नामक भालों के साथ ही अखाड़ों के अन्य हथियारों को गंगाजल और पंचामृत से स्नान कराया। महानिर्वाणी अखाड़े के सचिव महंत रविंद्रपुरी महाराज ने बताया कि हजारों वर्ष पहले आदि गुरु शंकराचार्य ने अखाड़ों की स्थापना की। महानिर्वाणी अखाड़े के नागा सन्यासियों ने सनातनी मठ मंदिरों के साथ धर्म की रक्षा के लिए कई युद्ध भी लड़े।
एक वर्ष माँ भगवती जगदम्बा का जो आश्विन मास के नवरात्रि का समापन पर विजयदशमी का पर्व मनाया जाता है। बुराइयों के प्रतीक रावण, कुंभकर्ण और मेघनाथ का दहन भगवान श्री राम के द्वारा लंका विजय प्राप्त हुई, तो उसी के उपलक्ष्य में विजयदशमी का एक पर्व मनाया जाता है। शास्त्रों में निहित है, देवताओं का जब पूजन होता है तो उनके साथ में शस्त्रों का भी पूजन होता है। हमारी प्राचीन वैदिक परंपरा है। शक्ति का जो संचार हमारे शरीर में भगवती जगदम्बा की पूजा के बाद होता है, उसमें हम राष्ट्र रक्षा और धर्म रक्षा के लिए वैदिक सनातन जो परंपरा है, श्री पंचायती अखाड़ा महानिर्वाणी के नागा सन्यासियों के द्वारा प्रत्येक वर्ष विजयदशमी दशहरे के पर्व पर अपने प्राचीन शस्त्र अस्त्रों का पूजन होता है।
उत्तराखंड के हरिद्वार में योग गुरु बाबा रामदेव ने सभी को दशहरे की बधाई देते हुए कहा कि त्योहारों को मनाते समय कोरोना के प्रति सावधानी बरते। कनखल के दिव्य योग मंदिर में पत्रकारों से मुखातिब होते हुए स्वामी रामदेव ने कहा कि वैक्सीन की डबल डोज और योग आयुर्वेद के संयुक्त उपयोग से शरीर में रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, जिससे बीमारियों से बचाव किया जा सकता है। इसलिए कोरोना से डरने के बजाय सावधानी बरतने की आवश्यकता है।
डोज और योग आयुर्वेद के संयुक्त प्रयोग से व्यक्ति के भीतर एक ऐसा ब्रह्मास्त्र, एक ऐसी संजीवनी शक्ति पैदा हो जाती है जिससे व्यक्ति कोरोना से लेकर के तमाम bacterial, viral, fungal disease, communicable, non communicable disease, lifestyle और जेनेटिक डिजीज से लड़ने का सामर्थ्य अर्जित कर लेता है। इसलिए माना कि सामान्य सावधानी की जरूरत है, लेकिन यदि लोगों ने अपनी इनर स्ट्रेंथ को बरकरार रखा तो किसी तरह का ना कोई कोरोना का खतरा है, ना कोई बीमारियों का।
थराली से 2017 में चुनाव लड़ चुके गुड्डू लाल और रुद्रप्रयाग के यूकेडी नेता किशोरी नंदन दिनों अपने कार्यकर्ताओं के साथ आम आदमी पार्टी का दामन थाम लिया। देहरादून में आपके पार्टी कार्यालय में आम आदमी पार्टी के मुख्यमंत्री पद के उम्मीदवार कर्नल अजय कोठियाल ने टोपी पहनाकर आप पार्टी में शामिल किया। इस अवसर पर शामिल दोनों नेताओं ने कहा कि वे कर्नल अजय कोठियाल के कामों से प्रभावित होकर आम आदमी पार्टी में शामिल हुए हैं। इस अवसर पर कर्नल अजय कोठियाल ने कहा कि इन नेताओं के पार्टी में शामिल होने से पार्टी को मजबूती मिलेगी।
उत्तराखंड के पिरान कलियर 30 विधानसभा के आम आदमी पार्टी के प्रभारी इंजीनियर शादाब आलम ने कार्यकर्ताओं की एक बैठक ली, जिसमें क्षेत्र की जनता को तमाम सुविधाएं दिलाने की बात कही गई। साथ ही 18 अक्टूबर को आप नेता कर्नल कोठियाल के दौरे की तैयारियों पर मंथन भी किया गया। आलम ने बताया कि कर्नल कोठियाल पहले धनोरी में शहीद जवान को श्रद्धांजलि देंगे, इसके बाद तिरंगा यात्रा निकाली जाएगी।
और हम लोग तैयारियां कर रहे हैं कर्नल साहब की, जो 18 तारीख को कर्नल साहब हमारे पीरान कलियर में तिरंगा यात्रा और रोजगार यात्रा के तहत तशरीफ़ ला रहे हैं, जिसमें कर्नल साहब सबसे पहले ग्राम धनौरी में शहीद कुमार सैनी के घर जाएंगे, उनके परिवार से मिलेंगे और उसके बाद पीरान कलियर शरीफ में हमारी तिरंगा यात्रा होगी। उसके बाद हमारी सभा संबोधित होने के बाद हमारे कर्नल साहब चादरपोशी करेंगे साबिर पाक के मज़ार पर।
ऋषिकेश के यमकेश्वर और डाडा मंडल में शराब के ठेके की अनुमति दी गई है, जिससे क्षेत्र के ग्रामीण भड़क गए। ग्रामीणों ने चेतावनी दी है कि सरकार ने शराब के ठेके को निरस्त नहीं किया तो विधानसभा चुनाव में सरकार को इसका खामियाजा भुगतना पड़ेगा। खास बात यह है कि शराब के ठेके को खोलने की अनुमति जारी करते समय राजाजी टाइगर रिजर्व पार्क के अधिकारियों से अनुमति नहीं ली गई। ऐसे में पार्क प्रशासन के डायरेक्टर ने ठेका निरस्त करने के लिए डीएम और आबकारी विभाग पौड़ी को पत्र लिखा है।
इसके बारे में हमारे डायरेक्टर साहब ने जिलाधिकारी पौड़ी और ये आबकारी अधिकारी पौड़ी इनको लेटर लिख दिया है और जिसके नाम इन्होंने वो इसके कागज़ वगैरह बनाए हुए लाइसेंस दिया है, उसको भी चिट्ठी लिख दी गई थी कि भी हमारे फॉरेस्ट क्षेत्र में कोई ऐसी वैसी गतिविधि नहीं करी जाएगी। और अब इनका कहना है कि हमें रोड पे मोबाइल की परमिशन दी गई है, तो वही मोबाइल की रोड पे है, लेकिन हमारे जंगल में कोई किसी तरह जंगल में नहीं जाएगा, जाएगा तो उसके खिलाफ हम केस जारी कर विभागीय कार्रवाई करेंगे।
देहरादून पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली है। चोरी की घटनाओं को अंजाम देने वाले जीजा और साला पुलिस के हत्थे उस वक्त चढ़ गए जब वह एक कार में चोरी का सामान ले जा रहे थे। पकड़े गए चोरों के बारे में एसपी सिटी सरिता डोभाल ने बताया कि ये दोनों गैंग बनाकर चोरी किया करते थे। राजधानी के जाखन राजपुर क्षेत्र में रैकी के बाद दोनों आरोपी वारदातों को अंजाम देते थे। पुलिस ने इन चोरों को सीसीटीवी कैमरे की मदद से पकड़ा है।
इसमें 5 अक्टूबर को जो है हमारा राजपुर थाना क्षेत्र अंतर्गत एक चोरी हुई थी, जिसमें मुकदमा पंजीकृत किया गया था। तो इसी के वर्कआउट के दौरान हमें जो सीसीटीवी फुटेज मिले और बाकी क्लूज़ मिले, उसी आधार पर दो व्यक्तियों की हमने अरेस्टिंग की है, जो कि एक स्विफ्ट डिज़ायर में थे और जिनके द्वारा जो है उस चोरी की घटना को कबूला गया है। इसके अतिरिक्त 5 और चोरियां जो है उनके द्वारा बताई गई हैं कि जो उन्होंने की थी। जब इनका क्रिमिनल रिकॉर्ड देखा गया तो करीब इनके ऊपर पहले भी कई मुकदमे हैं।
अब खबर उत्तराखंड के खानपुर से है, जहां राष्ट्रीय वीर गुर्जर सेना के राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनू गुर्जर ने हजरपुर गांव में गुर्जर सम्राट राजा मिहिर भोज के बोर्ड का अनावरण किया। इस मौके पर गुर्जरों के इतिहास पर प्रकाश डाला गया। उन्होंने कहा कि गुर्जर समाज का इतिहास 12वीं शताब्दी से पूर्व का है। राजा मिहिर भोज को अपना आदर्श मानकर उनसे प्रेरणा लेनी चाहिए। उन्होंने संगठन को मजबूत करने के लिए अनंत चौधरी को जिला उपाध्यक्ष और सुमित चौधरी को जिला सचिव बनाने की घोषणा की।
दादरी की घटना से आप देख लो, पूरे हिंदुस्तान में जितने भी गुजरों के गांव हैं लगभग सब जगह हुआ है। मतलब यहाँ कोई नया नहीं हुआ। इससे पहले भी हमने यहाँ बोर्ड लगा था, लेकिन वो कुछ शरारती तत्वों ने खंडित कर दिया था, जिसकी हमने तहरीर दे रखी है चौकी में। और चौकी इंचार्ज से जो है हम एक बार फिर मिलेंगे इस संबंध में, उनसे आग्रह करेंगे कि उस पर जो कुछ कार्रवाई हो।
लक्सर उप जिला अधिकारी वैभव गुप्ता ने सुल्तानपुर पीएचसी का औचक निरीक्षण किया, जहां कोविड वैक्सीनेशन अभियान को लेकर अनियमितताएं पाए जाने पर उन्होंने नाराजगी भी जताई। वैभव गुप्ता ने बताया कि एएनएम को 100% वैक्सीनेशन के लिए निर्देश दिए गए हैं। वहीं पीएचसी में सफाई कर्मचारी भी नदारद पाए गए हैं। उन्होंने यह भी बताया कि यहाँ रेगुलर डॉक्टर की नियुक्ति नहीं है और यहाँ पर चीफ फार्मासिस्ट की सारे कार्य देखता है, लेकिन वे भी नदारद मिले। इनके खिलाफ अब कड़ी कार्रवाई की जाएगी।
अभियान चलाया जा रहा है, उसी संबंध में आज सुल्तानपुर पीएचसी का निरीक्षण किया गया। यहाँ पर जो एएनएम है उनको यहाँ पर 100% वैक्सीनेशन कराने हेतु आवश्यक निर्देश दिए गए। डोर टू डोर कैंपेन चलाया जा रहा है और सभी से जो से वार्ता करके इसको कार्य को कराया जा रहा है। निरीक्षण के दौरान यहाँ पीएचसी का निरीक्षण किया गया तो यहाँ पर जो है काफ़ी ज़्यादा गंदगी है, क्योंकि यहाँ पर सफाई कर्मचारी काफ़ी दिनों से अनुपस्थित चल रहे हैं। साथ ही यहाँ पर रेगुलर डॉक्टर की नियुक्ति नहीं है, तो यहाँ पर चीफ फार्मासिस्ट द्वारा ही जो है इसमें कार्य देखा जा रहा है। तो आज वो भी यहाँ पर अनुपस्थित पाए गए और तो यहाँ पर एक इसके अलावा एक जो जीएनएम है वो भी अनुपस्थित पाई गई। तो इनके विरुद्ध आवश्यक कार्रवाई हेतु जो है इसमें रिपोर्ट भेज दी जाएगी।
फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए A1 TV. नमस्कार।